राजस्थान के जयपुर जिले में चार साल की बच्ची का अपहरण के बाद दुष्कर्म और तालाब में फेंककर हत्या करने वाला फरार आरोपी को 24 घंटे बाद पुलिस ने धर दबोचा है। बता दें कि बच्ची का शव पानी में नजर आया था। मेडिकल बोर्ड से हुए पोस्टमार्टम में मासूम बच्ची के साथ हत्या से पहले दुष्कर्म की बात भी सामने आई। तब से जयपुर जिले के देवली गांव में आक्रोश व्याप्त था। सैकड़ों की संख्या में लोगों ने विरोध प्रदर्शन किया। जयपुर ग्रामीण एसपी शंकरदत्त शर्मा ने खुद देवली गांव में पहुंचकर कैंप किया और पुलिस की प्रारंभिक पड़ताल में गांव से घर से गायब एक नशेड़ी युवक पर संदेह हुआ। आरोपी को पकड़ने के लिए 20 पुलिस थानों के करीब 700 पुलिसकर्मी लगाए। इनकी कमान एसएसपी मुख्यालय धर्मेंद्र यादव व कोटपुतली एसपी रामकुमार कस्वां सहित तीन एसपी और तीन डीएसपी को सौंपी गई। पुलिस के साथ स्थानीय ग्रामीण भी आरोपी की तलाश में जुटे। आखिरकार करीब 24 घंटों के बाद दूदू इलाके में लापुड़िया के खेतों में खड़ी फसल के बीच छुपे हुए आरोपी को पुलिस ने ग्रामीणों की मदद से धर दबोचा। एसपी शंकरदत्त शर्मा ने बताया कि गिरफ्तार आरोपी सुरेश कुमाई बलाई है, जो नरेना जयपुर का रहने वाला है। वह शराब और गांजा स्मैक का नशा भी करता है। जानकारी के अनुसार गांव में ही रहने वाली चार साल की मासूम बच्ची घर के बाहर खेल रही थी। इसी बीच वहां से आरोपी सुरेश बलाई बाइक लेकर गुजर रहा था। उसने शराब भी पी रखी थी। रास्ते में बच्ची खेलते हुए सुरेश की बाइक के आगे आ गई। मासूम बच्ची ने सुरेश को बाइक देखकर हाथ बढ़ाया, तब अनजान बच्ची को सुरेश ने बाइक पर बैठा लिया। नशे में होने से उसकी नीयत बिगड़ गई। तब बच्ची का अपहरण कर गांव से बाहर निकलकर सुनसान जगह पर उसने मासूम बच्ची से दुष्कर्म किया। खून से लथपथ बच्ची बेहोश हो गई। तभी दूर से ट्रैक्टर आता देखकर नशे में धुत सुरेश घबरा गया और उसने बेहोश बच्ची को उठाकर तालाब में फेंक दिया और वहां से फरार हो गया था। फिलहाल अभी वह पुलिस की गिरफ्त में है। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।